Hello everyone, welcome back to our channel. इस वीडियो में आप सभी को बताने वाले हैं आरबीआई असिस्टेंट 2022 की न्यू वैकेंसी के बारे में। तो यहाँ पे आप सभी को बता दें कि आरबीआई की तरफ से इसके बारे में ऑफिशियल अपडेट दे दिया गया और आप सभी को बता दिया गया है कि 950 वैकेंसी के लिए आप सभी की भर्ती करवाई जाएगी। तो पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आप सभी को मिलने वाली है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आप सभी को पूरी जानकारी मिल पाए, चाहे इसका Syllabus हो या आपकी एज हो या Qualification हो, पूरी चीजें मैं आप सभी को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर एक अपडेट रेगुलर आप सभी को मिलती रहे। तो चलिए चलते हैं ऑफिशियल अपडेट की तरफ और यहाँ पे आप सभी को बताते हैं। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं यहाँ पे आप सभी के सामने खुला हुआ ओपन, यहाँ पे देखेंगे भारतीय रिजर्व बैंक यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से आप सभी के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसकी जो विज्ञापन संख्या है वो भी यहाँ पे आप देख सकते हैं, सहायक 2021 के पदों पर भर्ती। तो यहाँ पे आप सभी को बता दें भारतीय रिजर्व बैंक अपने विभिन्न कार्यालयों में सहायक 2021 के 950 पदों के लिए पात्र उम्मीदवारों से आवेदन आमंत्रित करता है। इस पद के लिए चयन देशव्यापी प्रतियोगिता परीक्षा के दो चरणों अर्थात प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा तथा उसके बाद भाषा प्रवीणता परीक्षा एलपीटी के माध्यम से होगा। संपूर्ण विज्ञापन बैंक की वेबसाइट www.rbi.org.in पर फरवरी 2022 के तीसरे सप्ताह में उपलब्ध होगा और इसे एम्प्लॉयमेंट न्यूज रोजगार समाचार में भी प्रकाशित किया जा रहा है। आवेदन पत्र बैंक की वेबसाइट के माध्यम से केवल ऑनलाइन ही स्वीकार किए जाएंगे। तो आप सभी को पता है 2019 में भी इसकी वैकेंसी निकाली गई थी। 2019 में जो इसकी पोस्ट थी टोटल 926 पोस्ट थी और इस बार इसकी जो पोस्ट है वो 950 है। तो लगभग यहाँ पे आपकी 24 टोटल पोस्ट यहाँ पे इंक्रीज हो गई हैं लास्ट टाइम से। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं इसकी Qualification वगैरह के बारे में। तो चले यहाँ पे अगर इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करूँ तो आप सभी को बता दें ऑनलाइन जो इसके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे वो 17 फरवरी 2022 से इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे और जो लास्ट डेट आप सभी को रहेगी जो भुगतान की वो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं 8 मार्च 2022 तक आप इसका ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। तो आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है क्योंकि आपको इसके लिए बहुत अधिक समय नहीं दिया जा रहा है, क्योंकि लगभग हर एक के लिए 30 दिन आपको दिए जाते हैं, लेकिन इसमें आपको 30 दिन का समय नहीं मिलेगा। तो जैसे इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होते हैं आप सभी को इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर देना। आगे बात कर लेते हैं इसकी ऑनलाइन एग्जाम डेट के बारे में। तो इसकी जो ऑनलाइन एग्जाम डेट है वो ऑलरेडी यहाँ पे डिसाइड कर दी गई है, 26 से 27 मार्च को इसका एग्जाम जो होगा वो कंडक्ट करवाया जाएगा। अब चलिए आगे बात कर लेते हैं। तो आगे बात करें यहाँ पे Qualification के बारे में कि योग्यता क्या चाहिए, कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है। तो आप सभी को बता दें अगर आप जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं तो आपको स्नातक में 50% मार्क्स होने चाहिए, यानी किसी भी स्ट्रीम में अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखा है, चाहे आपका बीएससी हो, बीकॉम हो, बीए हो, कोई मैटर नहीं करता, केवल आपके पास 50% मार्क्स होने चाहिए तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बट अगर आप एससी, एसटी या पीडब्ल्यू कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो केवल अगर आप ग्रेजुएशन में पास हैं, केवल क्वालिफाइंग मार्क्स यहाँ पे आपको चाहिए, केवल सिंपल आपने पास कर रखा है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो I hope ये Qualification वाला जो पॉइंट है एकदम से क्लियर हो गया होगा। ओबीसी जनरल ईडब्ल्यूएस जो कैटेगरी के कैंडिडेट होंगे केवल उन्हीं को 50% मार्क्स चाहिए स्नातक में, बाकी के जो कैंडिडेट होंगे एससी एसटी पीडब्ल्यूडी उन्हें कोई भी 50% का क्राइटेरिया नहीं रखा गया उनके लिए। अब नेक्स्ट जो बात आती है वो आती है एज क्राइटेरिया की। तो एज के बारे में बात करें तो यहाँ पे 20 से लेकर 28 साल तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और इसकी जो एज आपकी काउंट की जाएगी वो फर्स्ट फरवरी 2022 से आपकी एज काउंट की जाएगी। इस दिन आपकी एज कम से कम 20 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम जो आपकी एज होनी चाहिए वो 28 साल यहाँ पे होनी चाहिए। अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो यहाँ पे आपको तीन साल की छूट दी जाएगी। अगर आप एससी एसटी से बिलोंग करते हैं तो पाँच साल की आपको छूट दी जाएगी। उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फीस के बारे में। तो यहाँ पे जो आपकी एप्लीकेशन फीस रहेगी ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए चार सौ पचास रुपये रहेगी। वहीं पे एससी एसटी कैंडिडेट और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए केवल पचास रुपये फीस यहाँ पे पे करनी होगी। तो ये आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फीस पे करनी है, जिससे आप ATM card, debit card, credit card जो भी आपके पास हो ऑनलाइन नेट बैंकिंग वगैरह के माध्यम से आप अपनी फीस जमा कर सकते हैं। तो ये क्राइटेरिया के बारे में हो गया, ये पता चल गया कब से आपको फॉर्म भरना है, सारी चीज़ें यहाँ पे हो गई। अब इसके बाद बात करते हैं Syllabus के बारे में, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो देखिए सिलेक्शन प्रोसेस का यहाँ पे आप सभी को बता दें कि जैसा कि मैंने बताया पहले आपका प्री एग्जाम होगा, तो प्रीलिम्स होने के बाद फिर आपका मेंस एग्जाम होगा और मेंस एग्जाम कंडक्ट होने के बाद आपका एलपीटी होता है जो कि लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है। तो इसे क्वालिफाई करने के लिए, क्योंकि आपकी जो वैकेंसी होती है वो जोन वाइज यहाँ पे आपकी वैकेंसी निकाली जाती है, तो जिस जोन के लिए आप अप्लाई करते हैं वहाँ की जो भाषा होगी उस भाषा की नॉलेज होनी चाहिए। जैसे कि अगर मान के चलिए आप जयपुर से फॉर्म अप्लाई करते हैं तो वहाँ पर हिंदी की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप वहीं पे जैसे मान के चलते हैं गुजरात में किसी भी स्टेट, जैसे गुजरात में अगर कोई जोन है जिसकी अहमदाबाद है I think, तो वहाँ से जैसे अप्लाई करते हैं तो आपको गुजराती आनी चाहिए। तो इसी तरीके से जो जोन वाइज इसकी जो भाषा है वो डिसाइड की गई है, उसकी नॉलेज होगी तभी आप उस जोन में अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप अप्लाई कर भी देते हैं, अगर आपको वहाँ की भाषा नहीं आती तो आप फेल हो जाओगे। तो यहाँ पे जो स्कीम की अगर मैं बात करूँ, सिलेक्शन प्रोसेस की बात करूँ, तो प्रीलिम्स जो आपका एग्जाम होता है, प्रीलिम्स का समझ लेते हैं। तो प्रीलिम्स आपका होगा वो टोटल हंड्रेड क्वेश्चन होंगे, जिसमें आपकी इंग्लिश लैंग्वेज के थर्टी क्वेश्चन होंगे, न्यूमेरिक एबिलिटी के थर्टी फाइव होंगे, रीजनिंग एबिलिटी के थर्टी फाइव क्वेश्चन होंगे। हंड्रेड क्वेश्चन हो जाते हैं जिसके लिए हंड्रेड मार्क्स आपको दिए जाते हैं। टोटल सिक्सटी मिनट में आपको ये पेपर करना होगा। और सभी को बता दें कि बैंक की तरह से यहाँ पे भी आपको सेक्शन वाइज आपको टाइम दिया जाता है, यानी हर एक के लिए आपका फिक्स टाइम है, ऐसा नहीं है कि आप कहीं पे कितना भी टाइम यूज कर सकते हैं। जैसे मिनट पहले आप सभी को दिए जाएंगे, सेक्शन खुलेगा आपका इंग्लिश का, तो उसमें आपको 20 मिनट में इंग्लिश आपको सॉल्व करनी होगी। फिर आपको न्यूमेरिक एबिलिटी के लिए 20 मिनट दिए जाएंगे और आपकी रीजनिंग एबिलिटी के लिए भी बीस बीस मिनट दिए जाएंगे, यानी तीनों सब्जेक्ट के लिए अलग अलग 20 मिनट आपको दिए जाएंगे। दूसरे सेक्शन का आप मान लीजिए अगर रीजनिंग आप 10 मिनट में भी कर लेते हैं तो 10 मिनट आपको इंतजार करना होगा अगले सेक्शन का। तो यहाँ इसकी जो कट ऑफ होती है, कट ऑफ आपकी दो तरीके से जाती है, एक तो ओवरऑल कट ऑफ जाती है और एक आपकी सेक्शन वाइज भी कट ऑफ होती है। तो दोनों जब कट ऑफ आप क्लियर करेंगे तब मेंस एग्जाम के लिए क्वालिफाई कर पाएंगे। अगर होता है वो मेंस होता है, वो भी आपका मल्टीपल चॉइस होता है। इसका जो सब टोटल यहाँ पे पांच सब्जेक्ट आपके आते हैं इस पेपर में। पहले सब्जेक्ट की बात करें तो आपका रीजनिंग हो जाएगा, इंग्लिश, और आपका हो जाता है न्यूमेरिक एबिलिटी, और चौथा हो जाता है आपका जनरल नॉलेज, और पांचवा हो जाता है कंप्यूटर नॉलेज। तो यहाँ पे ये आपके होते हैं सबके लिए इक्वल इक्वल क्वेश्चन है आपके, सबके लिए 40-40 क्वेश्चन आप सभी को दिए जाते हैं और हर, हर एक के लिए एक एक नंबर यहाँ पे आपको दिया जाता है। टोटल करें तो 200 मार्क्स आपके होते हैं, जिसके लिए 200 क्वेश्चन ही आपको दिए जाते हैं। इसे 135 मिनट में आपको पेपर को करना होगा, यानी 15 मिनट आप सभी को दिए जाते हैं। हर एक के लिए सेक्शन वाइज आपको टाइम जो होगा अलग से दिया जाएगा, वो आप सभी देख सकते हैं कि सेक्शन यहाँ पे टाइम दिया गया है, उसी टाइम में आपको अपना सेक्शन कंप्लीट करना होगा। और इसकी कट ऑफ होगी वो भी आपकी section wise and overall cut off जाती है। तो सेक्शन वाइज के बाद आपकी जो ओवरऑल कट ऑफ होगी उसे पास करने के बाद ही तो अगली स्टेज आपकी एलपीटी होती है, जो कि भाषा प्रवीणता जिसे कहते हैं, भाषा का ज्ञान या लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट जो आपका होता है वो यहाँ पे आपको देना होगा। यहाँ पे देख सकते हैं candidate not proficient in the official local language shall be disqualified. अगर आपको भाषा का ज्ञान नहीं है तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो ये जरूर ध्यान रखना है कि जिस जोन में आप अप्लाई करना है उस जोन की भाषा आपको आनी चाहिए। इसका जो पूरा नोटिफिकेशन है, पूरा नोट आप उसमें रीड कर लीजिएगा। तो हर एक जो जोन होगी उसके आगे आप सभी को भाषा का दिया रहेगा कि आपको इस जोन करने के लिए कौन सी भाषा की नॉलेज होना जरूरी है। तो उम्मीद है आप सभी के लिए वीडियो एकदम से यूजफुल रही होगी और सारी चीज़ें एकदम से क्लियर हो गई होंगी। फिर भी अगर कोई भी आपका डाउट होता है तो आप हमें सेक्शन में लिख सकते हैं। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी को टेलीग्राम और इंस्टा का लिंक आपको दिया हुआ है, वहाँ पे जाके जरूर ज्वाइन कर लें। इन फ्यूचर आप सभी को इससे जुड़ी हर एक अपडेट रेगुलर हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी, चाहे फिर भी पेपर हो या कट ऑफ हो, हर एक चीज़ को लेकर आपको कंटिन्यूस के बारे में बताते रहेंगे। तो वीडियो अच्छी वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।